लोकेश कुमार शर्मा आप सियासी पारी खेलने की तैयारी में है। सुनने में ऐसा आ रहा है कि आप बीकानेर से चुनाव लड़ने वाले
बीकानेर से मेरा लगाव बहुत ज़्यादा है, वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत स्नेह मुझे देते हैं और जब भी मुझे बुलाते हैं मैं वहाँ जाता हूँ। तो पिछले दिनों, पिछले महीनों में मेरा पाँच छः बार वहाँ दौरा हो चुका है, तो मुझे लगता है कि वहाँ की गलियाँ मुझे भा गई हैं।
नहीं तो बीडी कल्ला जी को आपके इन बयानों से कुछ कुछ न कहीं ना कहीं परेशानी या घबराहट जरूर हो रही
मुझे लगता है घबराहट तो नहीं होनी चाहिए, लोकतंत्र है, हम सभी चाहते हैं और मैंने अपनी मंशा को जाहिर भी किया, लेकिन उन्हें घबराने की आवश्यकता नहीं है। वो हमारे मार्गदर्शक हैं, उन्हीं के सानिध्य में होगा जो भी कुछ होगा।
आज हमारे साथ है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के osd lokesh कुमार शर्मा, जो कि पूरे राजस्थान भर में घूमकर डिजिटल जो प्लेटफॉर्म है उसको भी संभालते हैं। साथ साथ मुख्यमंत्री के अहम जो कार्य होते हैं वो इन्हीं के हाथ में रहते हैं और इन्हीं की सिफारिश से कई काम ऐसे हो जाते हैं जो लोग परसों तक नहीं करवा पाते। इनसे जानते हैं कि राजस्थान का किस तरह से आप दौरा कर रहे हैं, नागौर में आने का क्या मकसद था और आज के कार्यक्रम को लेकर सबसे पहले आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आज का कार्यक्रम था युवा संवाद कार्यक्रम और जो सिर्फ नागौर डीडवाना ही नहीं, मैं पूरे प्रदेश भर में अपने युवा साथियों के साथ इस कार्यक्रम को कर रहा हूँ। इसका मुख्य उद्देश्य है कि हमें अपनी सरकार हर हाल में रिपीट करवानी है और इसके लिए मैं मेरे युवा साथियों को आग्रह कर रहा हूं कि अब अग्रेसिव तरीके से आपको एक्टिव होना है, क्योंकि समय आ गया है। 2023 के मध्य में हम चल रहे हैं, चार महीने बाद, पाँच महीने बाद इस प्रदेश में चुनाव हैं। तो युवा साथियों की सबसे बड़ी भूमिका रहेगी इस बात में कि प्रदेश सरकार और मुख्यमंत्री जी द्वारा चलाई जा रही तमाम जन कल्याणकारी योजनाओं को आम जन तक पहुंचाएं, जन जन तक पहुंचाएं, घर घर तक पहुंचाएं, क्योंकि ये योजनाएं, ये कामकाज, ये फैसले, ये उपलब्धियां ही हैं हमारी, जिनको लेके हम चुनावों में जनता के बीच जाएंगे। तो जब प्रदेश के मुख्यमंत्री ने आम जनता के कल्याण के लिए इतनी अच्छी योजनाएं चलाई हों, सामाजिक सुरक्षा की योजनाएं चलाई हों, जहां हर व्यक्ति ये महसूस करता हो कि सरकार नाम की कोई चीज़ है और वो हमें सहयोग करेगी, तो ऐसे व्यक्ति की मंशा के अनुरूप इस प्रदेश में हम युवाओं को कमर कस लेनी है और घर-घर तक पहुंच के तमाम योजनाओं की जानकारी देनी है, ताकि आने वाले समय में हम उसी रूप में जनता के बीच जाएं और अपने कामकाज को लेकर जनता से बात करें। मुझे पूरा यकीन है कि हम इस कार्य को अगर बखूबी कर पाए, पूरे तरीके से कर पाए, तो निश्चित तौर पर इस प्रदेश में सरकार की वापसी को कोई नहीं रोक सकेगा।
आजकल दो तरह के चुनाव लड़े जाते हैं, एक तो ज़मीनी स्तर पर जो विधायक या एम एम पी लड़ते हैं, दूसरा जो चुनाव है वो डिजिटल प्लेटफॉर्म पे लड़ा जाता है। उस प्लेटफॉर्म पे आप कांग्रेस और भाजपा की जो लड़ाई है उसमें आप कांग्रेस को कहाँ पाते हैं?
कांग्रेस अब बहुत मजबूत स्थिति में है। पहले हमारी कमियाँ थी, उन सभी कमियों को दूर कर लिया है। राजस्थान में मैं और मेरे साथियों ने लगभग दस हज़ार वॉलंटियर्स ऐसे तैयार किए हैं जो इनके हर भ्रामक तथ्यों का, हर झूठ का जवाब देने में पूरी तरह से सक्षम हैं। और मुझे लगता है ये टीम बहुत मजबूती के साथ काम करेगी और इनके किसी भी मंसूबे को इस प्रदेश में पूरा नहीं होने देगी। इस बार भारतीय जनता पार्टी की झूठ फैलाने वाली फैक्ट्री की दाल नहीं गलेगी। दूसरी एक और बात बताना चाहता हूँ कि मैंने अब से पहले दो शासन देखे हैं, यानी लगभग 25 से 30 वर्ष मुझे सक्रिय राजनीति में हो गए हैं। ये पहला अवसर है कि जब साढ़े चार साल बीत गए हैं और प्रदेश में सरकार के खिलाफ कोई भी जनता में आक्रोश नहीं है, जिसे हम एंटी इनकम्बेंसी कहते हैं, इस प्रदेश में वो नहीं है। तो जब इतना सकारात्मक संदेश हमें मिल रहा है तो हमारी सबकी ये जिम्मेदारी और बन जाती है कि इस सकारात्मकता को बरकरार रखें, आम जनता के बीच पहुंचें, अपने कामकाज को गिनाएं, मुख्यमंत्री जी और सरकार के द्वारा लिए गए आज तक के फैसले और उनकी योजनाओं को हर व्यक्ति तक पहुंचाएं। और यही हमारा मूल मंत्र है कि अगर हमने ये सब चीज़ें कर ली तो निश्चित तौर पर हम अपनी सरकार की वापसी 2023 में करवा पाएंगे।
अभी आपने कहा था कि एंटी इनकम्बेंसी नहीं है, लेकिन कोशिश भाजपा भी कर रही है कि मिशन 2023 में वो फतेह हो और सरकार में आए। कांग्रेस भी इस कोशिश में है कि भारतीय जनता पार्टी को दरकिनार करते हुए पुनः एक बार सत्ता प्राप्त करे, लेकिन जो कांग्रेस की फूट है, अशोक गहलोत सचिन पायलट का जो झगड़ा है, इस बात को लेकर कार्यकर्ताओं में भी, भी एक असमंजस की स्थिति है, तो नेताओं में भी दो धड़ों में बंटे हुए दिखाई देते हैं।
आपने अभी बात की भारतीय जनता पार्टी की, तो मेरा ये कहना है कि यहाँ विपक्ष नाम की और भारतीय जनता पार्टी नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। उन्होंने आज तक साढ़े चार वर्ष में विपक्ष की कोई भूमिका नहीं निभाई, सिर्फ आरोप गढ़े हैं। और आरोप लगाना तो बहुत सीधा सा काम है, कोई भी व्यक्ति किसी के ऊपर भी आरोप लगा सकता है, लेकिन आज तक तथ्यों के साथ आलोचनात्मक तरीके से किसी भी बात को उन्होंने जनहित के लिए उठाने का प्रयास नहीं किया। इसलिए मेरी नज़र में विपक्ष की कोई भूमिका उन्होंने नहीं निभाई। और लोकतंत्र है, चुनाव है, वो भी प्रयास करेंगे कि वो भी जीतें, चुनाव लड़ें, उनकी पार्टी की जीत हो, तो लोकतंत्र में ये होता ही रहता है। लेकिन जो उनकी भूमिका होनी चाहिए थी, आम जनता ये समझ चुकी है कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ झूठ बोलने का और भ्रम फैलाने का काम करती है। हमारी सरकार ने जो काम किया है, मुख्यमंत्री जी ने जो योजनाएं आम जनता के लिए लेके आई हुई हैं, उन सब के भरोसे हम हर हाल में चुनाव जीतेंगे। आपने एक बात और कही, आपने कहा कि कांग्रेस के नेताओं में आपसी फूट है।
मुझे लगता है ये सब बातें बहुत पुरानी हो चुकी हैं और कहीं किसी तरह की फूट अब कांग्रेस में नहीं है और पहले भी नहीं थी। सब एकजुट हैं। आने वाला चुनाव इस राजस्थान में सभी एकजुट होकर लड़ेंगे विधानसभा का चुनाव। पहले कुछ इस तरीके की बातें फैलाई जा रही थी, लेकिन पिछले दिनों दिल्ली में आलाकमान के यहाँ जो बैठक हुई और जो तस्वीर निकल के सामने आई वो सब एकजुटता की तस्वीरें थी। और उसके बाद आलाकमान ने, केंद्रीय नेतृत्व ने ये पूरे तरीके से कहा कि 2023 का विधानसभा चुनाव सभी लोग एकजुट होकर लड़ेंगे। तो ये संशय ही खत्म हो जाना चाहिए। इस तरीके की जो बातें हैं वो अब किसी के जहन में रहनी ही नहीं चाहिए। पूरी कांग्रेस एकजुट है और आने वाले समय में चुनावों के दौरान आप देखेंगे कि कांग्रेस एकजुटता के साथ मजबूती से चुनावों में उतरेगी और फतेह हासिल करेगी।
एक मुद्दा और है, ज़िले का मुद्दा है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा बम्पर जिलों की घोषणा की गई थी, लेकिन उनमें दो जिले ऐसे बनाए थे जिसमें संयुक्त रूप से उनको जिला घोषित किया था। अब यहाँ डीडवाना की जनता में भी, नागौर की जनता में और प्रदेश की जनता में भी अभी इस बात को लेकर असमंजस है कि जिला हेडक्वार्टर डीडवाना होगा या कुचामन होगा। तो यहाँ की जनता जानना चाहती है आपके माध्यम से मुख्यमंत्री जी से कि जिला हेडक्वार्टर को लेकर क्या कहना चाहेंगे।
देखिए, मैंने तो यही कहा है कि इतने सहृदय मुख्यमंत्री हैं कि उन्होंने जहां जिस चीज़ की जिसने मांग की उससे कहीं अधिक सबको दिया। आपने ज़िलों की बात की, मुझे लगता है कि जब ज़िलों की मांग चल रही थी तो लगभग छः, सात या आठ ज़िलों की मांगें इस प्रदेश में ज़्यादातर चल रही थी, लेकिन उन्होंने सबकी भावनाओं का सम्मान करते हुए, देखते हुए कि और भी आवश्यकता हो सकती है और और लोगों की भी मंशा है ऐसी, तो प्रदेश को 19 ज़िले एक साथ दिए। और 19 ज़िले देने के बाद आपने अभी कहा कि डीडवाना और कुचामन जो है वहाँ की जनता ये जानना चाहती है, तो कुछ दिन पहले की मुझे बात पता है और मैं ये समझता हूँ कि मुख्यमंत्री जी जो फैसला करते हैं वो सबकी भावनाओं को ध्यान में रख के फैसला करते हैं। उन्होंने तो यहाँ तक भी कहा कि जो जनप्रतिनिधि हैं, जो इस ज़िले से ताल्लुक़ रखते हैं, जो यहाँ के अपनी भूमिका का निर्वहन करते हैं यहाँ के फैसलों में, वो सभी सम्मिलित रूप से अपना कोई भी एक सुझाव लेकर सब जनता की भावना के अनुरूप एक रूपता के साथ जो भी सुझाव लेकर आएंगे, मुझे लगता है उसी दिशा में माननीय मुख्यमंत्री जी काम करेंगे। सबके सहयोग से, सबकी सुन के काम करने वाला अगर कोई व्यक्ति है राजस्थान में तो एकमात्र नाम है अशोक गहलोत, जो सबको साथ लेकर चलते हैं, हर विधायक की बात सुनते हैं, हर मंत्री की बात सुनते हैं। तो इस क्षेत्र की भी अगर ये कोई समस्या या संशय है जनता के बीच में कहीं नज़र आ रहा है आपको, तो मेरा ये मानना है कि तमाम लोगों को साथ लेकर उनकी भावना के अनुरूप जो भी निर्णय लिया जाएगा वो उसी दिशा में लिया जाएगा।
अंतिम सवाल आपसे है कि लोकेश कुमार शर्मा आप सियासी पारी खेलने की तैयारी में है, सुनने में ऐसा आ रहा है कि आप बीकानेर से चुनाव लड़ने वाले हैं।
देखिए, लोकेश शर्मा शुरू से ही राजनीतिक व्यक्ति है।
मैंने ये कई बार ये कहा कि 1996 में, यानी उन्नीस सौ छियानवे में राजस्थान विश्वविद्यालय का चुनाव लड़ चुका हूँ मैं। उसके बाद एनएसयूआई में आया, एनएसयूआई का प्रदेश प्रवक्ता रहा, एनएसयूआई का प्रदेश महासचिव रहा, पीसीसी में मुझे मीडिया कोऑर्डिनेटर की जिम्मेदारी मिली। तो मैं काम सारे के सारे राजनीतिक ही करता आया हूँ और हर राजनीतिक व्यक्ति का ये सपना होता है, उसकी ये मंशा होती है कि उसे जनप्रतिनिधि के रूप में सेवा करने का अवसर प्राप्त हो और वो विधानसभा में जाकर जनता की सेवा कर सके। तो वो सपना मेरा भी है। अब ये वक्त बताएगा कि मैं चुनाव कहाँ से लड़ूंगा।
आप, आपका चुनावी क्षेत्र क्या होगा जनता को ये थोड़ा सा इशारा।
देखिए, इसी का मैंने जवाब दिया कि वो समय पर छोड़ दीजिए, अभी कहना जल्दबाजी होगी, लेकिन बीकानेर से मेरा लगाव बहुत ज़्यादा है। वहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत स्नेह मुझे देते हैं और जब भी मुझे बुलाते हैं मैं वहाँ जाता हूँ। तो पिछले दिनों, पिछले महीनों में मेरा पाँच छः बार वहाँ दौरा हो चुका है, तो मुझे लगता है कि वहाँ की गलियाँ मुझे भा गई हैं।
नहीं तो बीडी कल्ला जी को आपके इन बयानों से कुछ कुछ न कहीं ना कहीं परेशानी या घबराहट जरूर हो रही है।
मुझे लगता है घबराहट तो नहीं होनी चाहिए, लोकतंत्र है, हम सभी चाहते हैं और मैंने अपनी मंशा को जाहिर भी किया, लेकिन उन्हें घबराने की आवश्यकता नहीं है। वो हमारे मार्गदर्शक हैं, उन्हीं के सानिध्य में होगा जो भी कुछ होगा।
तो ये थे lokesh sharma जो ओएसडी है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के, जिनका ये कहना है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में वे भी चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। और साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की महत्वाकांक्षी योजनाओं को लेकर डिजिटल प्लेटफॉर्म पर युवाओं को एक संदेश दिया है, आह्वान किया है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी योजनाओं का प्रचार प्रसार करे और मिशन 2023 में कांग्रेस को पुनः एक बार सत्ता में लेकर आए। देखना ये होगा कि क्या कांग्रेस कहाँ तक कामयाब होती है। सहयोगी जहीर अब्बास के साथ हनीफ खान, rajasthan tak, नागौर।